Hello friends, welcome to study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम नागपुरी लोक कथा कमल और केतकी पढ़ेंगे। ये लोक कथा जो है ग्रेजुएट लेवल का सिलेबस में है, यानी कि सीजीएल का एग्जाम हो या जो भी ग्रेजुएट लेवल का एग्जाम होगा उसमें ये लोक कथा पढ़ना है। तो ये लोक कथा अभी तक यूट्यूब में शायद कोई नहीं पढ़ाए हैं, कारण यही है कि ये थोड़ा सा टफ था, कुछ कुछ वर्ड इसमें टफ है, तो इसको हम लेकर आए हैं और ये यूट्यूब में फ्री भी रहेगा। बाकी जितना भी क्लास है, हमारा ऐप है स्टडी प्री क्वेश्चन, उसमें सारा क्लास चल रहा है, लेकिन देखें कि इस लोक कथा को कोई नहीं पढ़ा रहा है, तो हम चाह रहे हैं कि इसको यूट्यूब में डाल देते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, पूरा लोक कथा को लाइन बाय लाइन समझेंगे। कमल और केतकी, कमल का फूल आप जानते हैं और केतकी भी एक फूल होता है, सफ़ेद और पीले रंग का होता है ये फूल। तो कमल और केतकी यानी कि कमल और केतकी फूल, ये लोक कथा का नाम है। अब आगे समझेंगे। देखिए, किसी किसी लोक कथा में इस तरह का चार लाइन जो कि कबनैत या कहावत कह सकते हैं, इस तरह से दे देता है। बहुत ज़्यादा इसका सटीक अर्थ नहीं निकलता है, फिर भी हम लोग इसका अर्थ जानने का कोशिश करेंगे। हंसुआ ऐसन सोच कि टेकुआ ऐसन टेढ़ा। हंसुआ कहते हैं धान उन काटने के लिए ऐसे करके ऐसे मुड़ा हुआ रहता है। तो हंसुआ ऐसन सोच कि टेकुआ ऐसन टेढ़ा। टेकुआ होता है ये पहले कपड़ा बुनने के लिए जो चरखा टाइप का मशीन गांव देहात में होता था, उसमें एक टेकुआ होता था, लोहे का ये रोड होता था बहुत सीधा। तो यहाँ पर समझिएगा, यहाँ जस्ट उल्टा बोल रहा है, क्योंकि ये कहावत है, कबनैत है, तो इसमें एक उल्टा टाइप से कह रहा है कि हंसुआ ऐसा सोच। हंसुआ तो टेढ़ा होता है, लेकिन बोल रहा है हंसुआ के जैसा सोच यानी कि सीधा। टेकुआ ऐसा टेढ़ा, टेकुआ जो सीधा होता है उसके बारे में बोल रहा है कि टेकुआ ऐसा टेढ़ा यानी कि टेकुए के जैसा टेढ़ा, जस्ट उल्टा बोला जा रहा है। खर्च जानू अढ़ाई तो कमाई जानू डेढ़ा। खर्च जानू यानी कि खर्च, खर्चा कितना, खर्च जानिए कितना है, अढ़ाई है। खर्च जो है अढ़ाई है और कमाई कितना है, कमाई जानिए, कमाई डेढ़ ही है। खर्च तो अढ़ाई है और कमाई कितना है, डेढ़ है। छौर छौर फिरे पेटू तो खोर खोर टेटू। छौर छौर, छौर मैंने पहले भी बताया था कि छौर चौराहा को भी कहते हैं और गांव का सीमान उमान होता था, या जहां भी आप एक समझ लीजिए कि बाउंड्री बना दिए कि यहाँ से चले या यहाँ से, तो उसको छौर कहते हैं। बहुत जगह अखरा को भी छौर कह देते हैं। तो छौर छौर फिरे पेटू, पेटू जो खाबुड़ आदमी है, पेट भरने का चक्कर में रहता है, वह क्या करता है, छौर छौर घूमता है। तो खोर खोर टेटू, खोर खोर टेटू, टेटू कहते हैं लालची को। तो खोर खोर, खोर ये भी गांव का मुख्य स्थान होता है। अखरा तो होता है सांस्कृतिक स्थल होता है, लेकिन खोर भी गांव में, हर गांव में जगह जगह पे खोर रहता है जहां लोग जमा होते हैं। ये गांव का समझिए कि एक मुख्य स्थल ये भी होता है। तो खोर खोर कौन घूमता है, तो लालची आदमी खोर खोर घूमता है और पेटू आदमी भी क्या करता है, सीमान सीमान चौराहा चौराहा घूमता है। गप करे ठन ठन गपी बैठ रहे निकटू।
गप कौन करता है? ठन ठन गपी जो है गप मारते रहता है। और बैठ रहे निखटू। निखटू कहते हैं जिसके पास कोई काम नहीं है, बेरोजगार, उसको कहते हैं निखटू। तो क्या बोल रहा है? गपी जो है ठन ठन गपी गप मारते रहता है, जिसके पास ठन ठन गपी कहने का भी अर्थ है कि उसके पास भी कुछ नहीं है लेकिन वह डींग हाँकते रहता है। और बैठ रहे निखटू, और बैठ के कौन रहता है? कौन? जो बेरोजगार है, निकम्मा है, वह क्या करता है? बैठ के रहता है। तो ये इसका एक अर्थ निकलता है। ईसन शहर छवि नामक एक नगर रहे जहाँ भुवन भर नामक राजा राज करत रहे। तो ऐसा एक शहर छवि नाम का एक नगर था, शहर छवि नाम का एक नगर था जहाँ भुवन भर नामक राजा राज करत रहे। तो राजा का नाम क्या था? भुवन भर। और शहर का नाम क्या था? शहर छवि, ये नाम है। भुवन भर कर विद्याधर नामक दीवान रहे। तो भुवन भर का दीवान था एक, उसका नाम क्या था? विद्याधर, जेकर मदद से वो दिग्विजय पाए रहे और धन जस कमाए रहे। यहाँ पर समझिएगा, जो विद्याधर नाम का जो दीवान था राजा का, भुवन भर राजा का जो दीवान था विद्याधर नाम का, उसी का मदद से राजा दिग्विजय पा रहे हैं। दिग्विजय कहने का अर्थ है विजय प्राप्त करना, किसी पर विजय प्राप्त करना। तो राजा जो है ये विद्याधर नामक दीवान के मदद से ही क्या किए थे? विजय को प्राप्त किए थे और पाए रहे धन जस कमाए रहे, और धन को पाए थे और जस कमाए थे। जस यानी कि हिंदी में उसको बोलते हैं यश, यश आप जानते हैं, ख्याति, प्रसिद्धि। तो उसी का मदद से वो धन भी कमाए थे और ख्याति और प्रसिद्धि भी कमाए थे। भुवन भर कर बिहा चामुंडा नामक राजकुमारी से होए रहे। तो भुवन भर का जो राजा था उसका विवाह जो है चामुंडा नामक राजकुमारी से हुआ था। थोड़े एक बछर राजा चामुंडा से सुखे रहलक। थोड़े एक बछर, बछर यानी कि साल, थोड़े यानी कि कुछ, कुछ साल जो है राजा चामुंडा के साथ सुखी से रहते हैं। मगर जब उकर कोरानी भरलक तो वो चांडी नामक दोसर राजकुमारी से ब्याह करलक। मगर यानी कि लेकिन जब उसका गोद नहीं भरता है, चामुंडा जो शादी करता है चामुंडा से, पहली बीबी जो थी चामुंडा, उसका कोई गोद नहीं भरता है तो वह चंडी नामक दोसर राजकुमारी से ब्याह कर लग। तो राजकुमार क्या करते हैं? चंडी नामक राजकुमारी से दूसरा विवाह कर लेते हैं। उकरो से कतना बछर बीतलक ते राजा कोनो छुआ कर मुँह नहीं देखलक। लेकिन चांडी से विवाह करने के बाद भी कतना यानी कि कितना साल बीत जाता है तेव यानी कि लेकिन भी राजा का कोई बच्चा का मुंह नहीं देखने को मिलता है। तो गौरी नामक राजकुमारी से ब्याह कर लाना। तो क्या करता है राजा, राजा जो है गौरी नाम का राजकुमारी को विवाह करके ले आता है। गौरी जवान रहे, सुंदर रहे और उकर सीलो स्वभाव नगद रहे। तो गौरी जो थी जवान थी, सुंदर थी और उसका सीलो स्वभाव कहने का अर्थ है कि उसका स्वभाव जो था नगद, नगद कहते हैं अच्छा को, बेस को, बेस भी कहते हैं नागपुरी में। तो उसका स्वभाव जो था क्या था? अच्छा था।
ये जो गौरी जो थी वह सुंदर भी थी, जवान भी थी और उसका स्वभाव भी क्या था, बहुत अच्छा था। से राजा रीझ गेलक और उके बड़की और मंझली रानी मन ले पूरे प्यार करे लागलक। से से यानी कि उससे क्या हुआ, राजा रीझ गेलक, रीझ यानी कि खुशी, राजा खुश हो जाता है और उके बड़की और मंझली रानी मन ले पूरा प्यार करे लागलक। तो और वह राजा जो है खुश हो जाता है और उसको बड़ी और मंझली रानियों से ज़्यादा प्यार करने लगता है। ले का अर्थ होता है से। मगर अभागा राजा लाई ओहो कोनो छुआ की नी जन्म देलक। लेकिन अभागा राजा के लिए क्या है, वह भी कोई बच्चा को जन्म नहीं देती है। लाई यानी कि लिए, के लिए। से राजा मन मन मार के उदास निराश हो गलक और मने मन कहे लागलक, मर रे हम तीन तीन रानी राखली मगर एको छुआ कर मुंह देखे के नहीं पारली। फिर क्या होता है कि राजा जो है उदास और मन मार के क्या हो जाता है, उदास और निराश हो जाता है और मन ही मन कहता है कि मर रे, लेकिन हम क्या किए, हम तो तीन तीन रानी रखे मगर एको छुआ कर मुंह देखे के नहीं पारली, यानी कि हम एक भी बच्चा का मुंह देखने नहीं सके, पारली यानी कि सके। से अब का करब, सो अब हम क्या करेंगे, इतना बड़का राज्य के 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 छोड़ रखब, इतना बड़ा राज्य जो है राजपाट है उसको हम किसको छोड़ रखेंगे। हमर धन जस सब छुछा भेलक और जीवने अकारथ गेलक। राजा कहता है कि हमारा धन और जो यश था, ख्याति था, प्रसिद्धि प्रसिद्धि था, वह सब छुछा, छुछा कहते हैं खाली को, छुछा बर्तन कहेंगे खाली बर्तन, तो सब छुछा भेलक यानी कि सब खाली हो गया। और जीवने अकारथ गेलक, और जीवन जो है अकारथ कहते हैं व्यर्थ को, और जीवन जो है मेरा व्यर्थ चला गया, हमारा धन और यश सब कुछ छूछा हो गया, खाली हो गया और बेकार हो गया और जीवन भी अकारथ गेलक यानी कि बेकार गया। से राजा भुवन भर बहुत चिंता और दुख में रहत रहे, इसलिए राजा भुवन भर जो थे बहुत चिंता और दुख में रहते थे। एक दिन महल में कने ले एगो साधु पहुंच गेलक। तो एक दिन किधर से महल में एक साधु पहुंच जाता है। राजा और रानी हार मन उकर से भेंट करे के निकलल और उके गोड़े लागल, गोड़ लागल। तो राजा और रानी रानियां जो थी उससे भेंट करने के लिए निकलती है और उसका पैर लगती है, गोड़ यानी कि पैर। साधु उमन के आशीष देलक और कहलक निके रहू और जुग जुग जीव। तो साधु, देखिए साधु नाम भी आया है और आगे जाके जोगीराज भी आया है, तो कंफ्यूज मत कीजिएगा, दोनों को याद रखिएगा। तो साधु उन लोगों को आशीष देते हैं और कहते हैं कि निके रहो, निके रहो भी एक आशीर्वाद है नागपुरी में, और जुग जुग जियो यानी कि सालों साल जी जी जिए का आशीर्वाद देता है वह साधु। राजा जब जवाब देलक जोगीराज राउरे हमरे के निके रह और जुग जुग जिए कर आशीष देती, तो राजा जवाब देता है कि जोगीराज आप हमको जो है निके रह और अच्छे से रह का आशीर्वाद दे रहे हैं और जुग जुग जीने का आशीष दे रहे हैं, हमरे सुख आही मगर जुग जुग जिए कर काम मोल। क्या बोल रहे हैं, हम लोग हमें हमको सुख है मगर जुग जुग जीने के यानी कि सालों साल हजारों साल जीने का क्या मोल। हमर गढ़ महल अन्न धन जस प्रताप सब व्यर्थ, गोटा दुनिया हमर लाई सुना। यहाँ तक समझ लीजिए, हमारा जो है गढ़ है, महल है और अन्न धन जो भी है, जस है, यश है, प्रताप है मेरा, सब व्यर्थ यानी कि सब व्यर्थ है। गोटा दुनिया हमारे लाई सुना, पूरा दुनिया, गोटा यानी कि पूरा दुनिया मेरे लिए सुना है। और दसों दिशा अंधार, और मेरे लिए दसों दिशा जो है अंधेरा है। कहा कि हमरे एको छुआ नहीं, क्योंकि हम मेरा एक भी बच्चा नहीं है। जोगी राज के राजा रानी ऊपर, रानी मनक ऊपर सोग लागलक। तो जो जोगी राज था पूरा बात सुनता है तो उसको राजा और रानियों के ऊपर सोग लगता है, शोक लगता है, उनको अफसोस होता है। वो एक गोड़ पटकलक, चुटकी बजालक, मंत्र बोललक और चिमटा हार के चटकालक तो एक आंबा फर भुइये गिरलक। तो वह क्या करता है, एक गोड़ यानी कि एक पैर को पटकता है और अपना चुटकी बजाता है, मंत्र बोलता है और उसके पास जो चिमटा रहता है उसको चिमटा को चटकाता है यानी कि बजाता है। तो एक आम का फल, आंबा फल यानी कि आम का फल भुइये यानी कि जमीन में गिरता है। ऊ ऊ आंबा के बीच के राजा के देलक और कहलक ई आंबा के तीनों रानी बांट खावे। तो वह आम को जो है बीच के यानी कि चुन को राजा को देता है और कहता है कि ये आम जो है इसको तीनों रानी बांट के खाएंगे। राजा रानी मन बड़ खुश भेलै और जोगी कर खूब माइन मर्याद कर लें और दान दक्षिणा दिलें। तो राजा और रानी लोग बहुत खुश होते हैं, भेलें यानी कि होते हैं, और जोगी का खूब मान मर्यादा करते हैं और उसको दान दक्षिणा भी देते हैं, खूब दान दक्षिणा देते हैं, दक्षिणा देते हैं। जोगी चल गलक तो राजा आम्बा ठोके रानी मन के बांट खाए दिलक। जब जोगी चला जाता है तो राजा जो है आम को रानियों को बांट खाने के लिए देता है। बड़की रानी झोंकलक और सैतीन हार मन के कहलक एखन इके जोगाए के राखब, पाछे हमर तीनों इके बांट के खाबा। तो जो बड़ी रानी थी, झोंकाए यानी कि लेना, बड़ी रानी उस आम को ले लेती है और अपनी सैतीनों से, सैतीन यानी कि सौतन, सौतनों से कहती है कि इसको अभी जोगाए के रखेंगे यानी कि इसको अभी अच्छे से रखेंगे, जतन से रखेंगे और पाछे यानी कि बाद में हम लोग तीनों इसको बांट के खाएंगे। राजा छोटकी के अधिक प्यार करत रहे से बड़की और मंझली हिसगा से जरत रहे। तो राजा जो थे छोटकी को अधिक प्यार करते थे, जिससे कि बड़ी और मंझली जो थी वो हिसगा से, जलन से जलते थे, उससे छोटकी से बहुत जलन करते थे, ईर्ष्या करते थे, जरत रहे यानी कि जलते थे। और उनके बहुत साधतो रहे, साध और उसको बहुत साधते थे, साधते थे यानी कि तंग करते थे, परेशान करते थे, उसको तकलीफ देते थे। साध साधना यानी कि तकलीफ देना। अपने मन तो बैठल रहत रहें और छोटकी के ई कर ऊ कर कह के काम फरमाए देते रहे। तो वो दोनों जो बड़ी थी वो अपने तो बैठे रहती थी और छोटकी को ये करो वो करो कह के काम फरमा देती थी। मगर बेचारी नी कुटमुटात रहे और उमनक अरहाल सब बात पूरा करत रहे। लेकिन बेचारी जो छोटकी थी नी कुटमुटात रहे। कुटमुटाना या कुनमुनाना कहते हैं ना नुकुर करना। अगर कोई आपको काम ज़्यादा देता है तो कैसा आप थोड़ा सा ना नुकुर करते हैं कि नहीं करेंगे या अंदर ही अंदर गुस्साते हैं, उसी को कुटमुटाना कहते हैं। तो वह वैसा गुस्सा नहीं करती थी, कुटमुटाती नहीं थी और उमनक अरहाल सब बात पूरा करत रहे। और उन लोगों का अरहाल, अरहाल यानी कि आदेश दिया हुआ जो भी काम था वह सब बात को वह पूरा करती थी।
से उमन छोटकी के एक काम अरहाय दिलें और हिने उमन आंबा के दुयो झन छोइल खा लें, छोटकी लाई एक चनाव नहीं रख लें। तो वो लोग क्या किया, इसलिए वो लोग जो है क्या किया, छोटकी को एक काम दे देता है, अरहा देता है, यानी कि बोल देता है, आदेश दे देता है, काम करने के लिए कह देता है। और हिने यानी कि इधर वो लोग क्या करता है, आम को दोनों दोनों जन दियो जन यानी कि दोनों छोल के यानी कि छील के खाता है और छोटकी लाई एक चनाव नहीं रख ले, यानी कि छोटकी के लिए थोड़ा सा भी नहीं रखे, उसका कोई भी आम का कोई भी भाग को वो लोग उसका आम को नहीं रखते हैं। पाछे छोटकी आलक तो उमन बहाना करके कहले हाय रे तोके तो हमरे एकदमे भूल गेली। जब पाछे यानी कि बाद में छोटकी आती है तो वो लोग बहाना कर देते हैं कि हाय रे तुमको तो हम लोग एकदम से भूल ही गए, आंबा के तो हमरे खाए देली, अच्छा दोसर धाव जोगी आवी और आंबा दे होल तो एकला खाबे। फिर वो लोग क्या कहते हैं कि आंबा आम को तो हम लोग खा गए, अच्छा दूसरा बार जाओ, दूसरा धाव यानी कि दूसरा बार जब जोगी आएंगे और आम देंगे तो तुम अकेले उसको खाना, ऐसा वो दोनों कह देती है। छोटकी कहलक बेस करला तब, मगर वो आंबा कर चोका और आठू तो कहाँ कहाँ होई। छोटकी कहती है कि बेस करला यानी कि अच्छा किए आप लोग, लेकिन मगर यानी कि लेकिन उस आम का चोका यानी कि छिलका और आठू, आठू यानी कि गुठली तो कहीं होगा। उमन कहले ऊ जून उठिन बढ़ा बढ़ाए फेंकी। तो वो लोग कहते हैं कि ऊ जून यानी कि वह वो देखो ना वहाँ पर बाढ़ के हम लोग झाड़ू लगा के फेंक दिए हैं, मगर उके अब का करबे, मगर लेकिन तुम उसको अब तुम क्या करोगी, नहीं हमरे बड़ भूल कर ली भला एकलाए खा दिली। फिर वो लोग कहते हैं कि नहीं हम लोग से तो बहुत बड़ा भूल हुआ, बड़ा भूल किए, भला हम लोग अकेले खा दिए। छोटकी कोनो नहीं कहलक, चोका और आठू के उठालक, आठू के तो चूहलक मगर चोका के पीस के और पानी में गोर के पी देलक। छोटकी जो है कुछ नहीं कहती है और छिलका को और गुठली को उठाती है और गुठली को तो चूहलक, चूहलक यानी कि चूसती है, और मगर लेकिन चोका को पीस के क्या करती है, पानी में गोर के यानी कि घोल के पी जाती है। थोड़े दिन पाछे छोटकी तो भारी गतरे होए कर चिन्ह दिसे लागलक। थोड़े दिन यानी कि थोड़े दिन बाद में क्या होता है, छोटकी में तो छोटकी में भारी गतर यानी कि पेट से होने का चिन्हा संकेत दिखने लगता है, दिसे लागलक यानी कि दिखने लगता है। मगर बड़की और मंझली में भारी गतर होवे कोनो लक्षण नहीं दिसलक, लेकिन बड़की और मंझली में भारी गतर यानी कि पेट से होने का कोई लक्षण नहीं दिखता है। से उमन सब खदराए खोबराए होए के वो मुड़कटा जोगी नी बताला कि आंबा कर चोकला और आठू में जुन गुण आहे। तो वो लोग क्या हो रहे, सब खदराए खोबराए के यानी कि गुस्सा में परेशान होके अंदर ही अंदर परेशान हो रहे हैं और कहते हैं कि वो मुड़काटा यानी कि मुड़कटा जोगी जो था वह नहीं बताया कि आम का छिलका और आठू में ही गुण है, चना में नहीं, चना में नहीं यानी कि उसका गुदा में नहीं।
हमरे का जाने गेली कि ऐसन बात होई, हम लोग क्या जाने कि ऐसा बात होगा, नहीं तो हमरे है जुन चोका मन के पीस पी रहती, आठू चाहती और चना मन के वो छोड़िया के देती। कि तो वो लोग क्या कह रहे हैं कि हम लोग क्या जाने कि ऐसा बात होगा, नहीं तो हम ही लोग क्या करते, उस छिलका को पीस के पी जाते और गुठली को चाटते और जो गुदा जो है उसको, आम का जो गुदा है उसको उस लड़की को देते, यानी कि छोटकी को देते। से उमनक छोटकी के पहले से पूरे सतायक लागले। अब उसके बाद जो है वो लोग छोटकी को पहले से पूरे यानी कि ज़्यादा सताने लगते हैं। उनके भारी भारी काम आ रहा है, उसको भारी भारी काम देते थे। सुस्ताए कर तनिको फुर्सत नहीं देवें, सुस्ताए कर यानी कि आराम करने का तनिको यानी कि थोड़ा भी फुर्सत नहीं देते थे। और बात बात में खेकटाएँ गरियाएँ, और बात बात में उसको क्या करते थे, खेकटाएँ कहने का अर्थ है कि झड़कना किसी को, और गरियाएँ यानी कि गाली देना। तो वो लोग क्या करते थे, बात बात में उसको गाली देते थे और डांटते थे। खेकटाएँ कहने का अर्थ होता है डांटना। तेव बेचारी चुपचाप सब सहते जाए, फिर भी वह बेचारी चुपचाप सब कुछ सहते जाती थी। ईसन होते होते नौ महीना बीत गलक और छोटकी कर छूटा होवे कर दिन आलक। ऐसा कहते कहते नौ, ऐसा होते होते नौ महीना बीत जाता है और छोटकी का छूटा होवे कर दिन आलक। छूटा यानी कि अलग होने का, तो अलग होने का अर्थ है यहाँ कि छोटकी का जो है बच्चा का अलग होने का, पेट से अलग होने का दिन आता है, बच्चा होने का दिन आ जाता है। एक बिहाने राजा शिकार खेले लाई बन जायक सपरलक और सोन सेना पतिहार से घोड़ा ऊपरे फलगबो करलक कि कोई कूद के आके बतालक कि छोटकी के अपन दुख शुरू होए है और वो प्रसूति घर में पहुँचाल जाए है। तो एक, एक बिहाने यानी कि एक सुबह जो है राजा शिकार खेलने के लिए बन जाने के लिए सपरलक यानी कि तैयार होते हैं और सेनापति के साथ क्या करते हैं, घोड़ा के ऊपर फलगबो करलक यानी कि उछल के चढ़ते भी ठीक चढ़ते ही हैं कि कोई दौड़ के आता है और बताता है कि छोटकी जो है उसका दुख शुरू हो गया है, दर्द शुरू हो गया है और वह प्रसूति घर जहाँ बच्चे को जन्म दिया जाता है वहाँ उस घर में उसको पहुँचाया गया है। राजा कहलक एह रे ऐसन बात है। राजा कहते ओह रे ऐसा बात है और हमरे का शिकार लाई निकल चुके और हम लोग जो है शिकार के लिए निकल चुके हैं। अब हम संगी सखा मन के का तैर घुराए दे, अब हम अपना संगी और साथियों को कैसे घुराए दे यानी कि लौटा दे। से जाए के बड़की और मंझली रानी मन के कह देबा कि उमन छोटकी कर बेस सेवा जतन करो। तो हम अपने साथियों को कैसे लौटा देंगे, सो तुम जाके बड़की और मंझली रानी से कह देना कि वो लोग छोटकी का बेस सेवा जतन यानी कि बेस सेवा सुसार यानी कि सेवा सत्कार करेंगे। और बेटा छुआ जे होई होल सोना कर घंटा बजुआवे और बेटी छुआ होई होल रूपा कर घंटा बजुआवे। और वो कहते हैं कि रानियों को आदेश दे देना कि अगर बेटा छुआ लड़का पैदा होता है तो सोना का घंटा बजवाए बजवाएगी रानी लोग, और बेटी छुआ यानी कि लड़की पैदा होगी तो चांदी का रूपा यानी कि चांदी का घंटा बजवाएगी। घंटा सुनत कि हम घुराब, घंटा सुनते ही हम लौट आएंगे, ऐसा राजा कहते हैं। राजा शिकार खेले चल गेलक।
हिने छोटकी कर दुख बढ़ते गलक। राजा जो है शिकार खेलने के लिए चले जाते हैं और इधर जो है छोटकी का दुख जो है बढ़ते ही जाता है। राजा कर हुकुम सुन के बड़की और मंझली उके देख देखे आलय और कहें एरे तो के अल्पट देबई होले पूरे कसट नहीं सहबे। तो राजा शिकार खेलने के लिए चल जाते हैं, इधर छोटकी का दुख बढ़ते जाता है। राजा का हुक्म सुन के बड़की और मंझली उसको देखने के लिए आते हैं और कहते हैं अरे तो के अल्पट देबई होल। अल्पट कहते हैं बच्चा होने के समय मोटा कपड़ा को जो है बांध दिया जाता था पेट के ऊपर में, ताकि दर्द भी कम होता था, कष्ट भी कम होता था और बच्चा का ऊपर चढ़ने का चांसेस भी नहीं रहता था। से उमन उके अल्पट बांध दिले, तो वो लोग उसका अल्पट बांध देते हैं। तलेक वो सुंदर सुंदर जवा छुआ जन्मालक, एक बेटा छुआ एक बेटी छुआ। उसके बाद तले यानी कि उसके बाद जो है वह सुंदर सुंदर छुआ जन्मालक, सुंदर सुंदर बच्चा को जन्म देती है, एक बेटा बच्चा जन्म देती है और एक बेटी बच्चा। वो तो छुआ जन्माए पाछू बेहोश हो जाए रहे और वह जो है बच्चा जन्माने के पाछू यानी कि बाद में बेहोश हो गई थी। से दियो रानी छुआ मन के चुरा के कुम्हार कर गड्ढा में फेंक दिले। सो दोनों रानी क्या करते हैं, दोनों बच्चा को चुरा के कुम्हार का गड्ढा में फेंक देते हैं और एक ठुटकी बढ़नी और निंझल लुआठी के लाइन के आगे रख दिले। और क्या करते हैं, ठुटकी बढ़नी, ठुटकी कहते हैं, बढ़नी कहते हैं झाड़ू को। तो झाड़ू जब छोटा हो जाता है, लास्ट में देखते होंगे छोटा हो जाता है, उसको ठुटनी ठुटकी बढ़नी कहते हैं, यानी कि छोटा झाड़ू हो गया। और निंझल लुआठी, लुआठी कहते हैं लकड़ी कोई जला हुआ है तो जलने के बाद आधा लकड़ी को अगर बुझा देंगे, निंझल यानी कि बुझा हुआ लकड़ी समझिए, काला काला, लाइन के आगे रख देला, उसको ला के जो है एक छोटा झाड़ू और वही जला हुआ लकड़ी को ला के उसके आगे रख देते हैं। जब छोटकी कर होश घूरे के लागलक तो उमन अल्पट के छोड़ दिला। जब छोटकी को होश होने लगता है, लौटने लगता है, तो वो जो अल्पट बांधा हुआ था उसको वो लोग छोड़ देते हैं। होश घूरते घूरते छोटकी कहे दीदी दीदी मोर छुआ मन कहाँ आए। होश घूरते घूरते यानी कि होश लौटते लौटते छोटकी कहती है कि दीदी दीदी मेरा बच्चा कहाँ है, बच्चे कहाँ हैं, मैं उमन के देखे खोजत हूँ, मैं उन लोगों को देखना चाह रही हूँ। खोजत है यानी कि चाह रही हूँ, खोज रही हूँ। दियो सैती निठुर होए के और हंस के उके ठुटकी बढ़नी और खोड़र लुआठी सामने दिखाई दिले। तो दोनों सैतन सैतीन थी, दोनों सौतन क्या करती, निष्ठुर हंसी एगो होता है ना, निष्ठुर हंसी, वैसा निठुर होके हंस देती है और उसको झाड़ू और वह खोरल लुआठी यानी कि जला हुआ लकड़ी को दिखा देती है और कहती है देख रे बहन अपन छुआ मन के, ई तो का छुआ मन के जन्मा है। क्या कहती है, देख देखो रे बहन अपना बच्चों को देखो, ये तुम किस कैसे बच्चों को जन्म दी हो। बेचारी छोटकी रानी कांदेक बिलखेक लागलक। हुने सैतीन हार मन नौकर चाकर मन के हुकुम दिलें कि महर और नगर में पीतर और कांसा कर जतना बासन बर्तन मिली सबके बजावा। तो बेचारा छोटकी जो है इधर रानी, छोटकी रानी है कान का रोने और बिलखने में लग जाती है, कांदे के यानी कि रोने। उधर से सौतन लोग क्या करती है, नौकर चाकर को हुक्म देती है कि महल और नगर में जितना पीतल और कांसा का बासन बर्तन है बर्तन है जो भी मिलता है सबको बजाओ, ऐसा आदेश देती है। से नगर भर कर बासन बर्तन ठनठनाए ढनढनाए लागलक और दूर दूर तक सुनालक। पूरा नगर भर का जो बासन बर्तन था वह ठनठनाने लगता है, ढनढनाने लगता है, आवाज़ करने लगता है और दूर दूर तक सुनाई देता है। राजा सुनलक और सोचे लागलक कि ई का भेलक। राजा सुनते हैं और सोचने लगते हैं कि यह क्या हुआ, गोटा नगर में आग कोनोती नहीं लाई गेलक। राजा सोचते हैं कि ये क्या हुआ, कहीं गोटा यानी कि पूरा नगर में कहीं आग तो नहीं लग गया। वो घोड़ा दौड़ाते आलक तो देखत है कि आदमी मन उकर बट ताइक ताइक के मुस्कात है। वह घोड़ा दौड़ाते आते हैं तो देखते क्या है कि आदमी जो लोग थे वह उसकी तरफ ताक ताक के मुस्का रहे हैं। वो इकर मतलब नहीं समझलक और सोझे प्रसूति घर ठिन जाए के चामुंडा और चंडी के देख देखत कि पूछलक बेटा है के कि बेटी। तो राजा जो है जब उसका आदमी लोग जब उसकी तरफ ताक ताक के हंसते हैं, मुस्काते हैं, तो वह कुछ समझने नहीं सकता है और सीधे प्रसूति घर की तरफ जाता है। वहाँ चामुंडा और चंडी उसकी दोनों पत्नियां को देख के पूछता है कि बेटा है कि बेटी। दियो रानी उके भीतर लेज के वो ठुटकी बढ़नी और लुआठी दिखाए के कहलें, देखो महाराज आँख भर के देख लो कि राउर प्यारी छोटकी रानी राउरे लाई का जन्मा है। तो दोनों रानी उसको अंदर ले जाते हैं और वही छोटा झाड़ू जो था और लकड़ी, जला हुआ लकड़ी को दिखा के कहते हैं कि देखिए महाराज, आँख भर के देखिए कि आपकी जो प्यारी छोटकी रानी है वह क्या चीज़ को जन्म दी है। राजा के ये सब देख सुन के बड़ा कोप चढ़लक और वो छोटकी रानी के लथिया के कहलक, ए अभागिन मोर जग हंसाई करवालक। तो राजा ये सब देख सुन के क्या करते हैं, राजा को बड़ा कोप चढ़ता है। कोप कहते हैं गुस्सा को। राजा को बहुत गुस्सा चढ़ता है और वह छोटकी रानी को लथियाए के कहलक, यानी कि लात मार के कहता है कि ई अभागिन मोर जग हंसाई करवालक, यह अभागन जो है मेरा जग हंसाई करवा दी। मैं इके अब देखे तनिक नहीं चाहो, मैं इसको अब देखना तनिक भी नहीं चाहता हूँ, थोड़ा भी मैं अब इसको देखना नहीं चाहता हूँ। तलेक उ नौकर मन के फरमालक कि इके महल से निकला के नगर कर बाहर कहूँ फेंक देवा। तलक यानी कि उसके बाद वे नौकरों को फरमाते हैं कि इसको महल से निकाल के नगर का बाहर कहीं भी फेंकवा दो। नौकर मन उके नगर ले बाहर एक पोरा मचान रहे तहाँ पहुँचा दिले। तो नौकर लोग उसको नगर के बाहर एक पोरा मचान, पोरा कहते पुआल, मचान बनाया जाता था बांस का, ऐसे करके उसका ऊपर पुआल रखा जाता है, तो वहीं मचान के पास पहुंचा देते हैं पोरा मचान में। पोरा मचान कर मालिक उके अपन घर लानलक और घरनी हार उकर सेवा करे लागलक। तो पोरा मचान जो था उसका मालिक उसको अपना घर लाता है और उसकी घरनी हार यानी कि उसकी जो पत्नी थी उसका सेवा करने लगती है। गौरी कसट और फिकिर से बेहाल रहे। तो गौरी जो छोटकी रानी थी वह कष्ट और चिंता से बेहाल थी, मगर इस सोच के धीरज धरला कि ई होवे कि नी परे मोय एक ठुटकी बढ़नी और खोरल लुआठी के जन्म देता हूँ। मगर वह सोच के धीरज धरती है, धीरज रखती है कि ये तो नहीं हो सकता है कि मैं एक ठुटकी बढ़नी यानी कि छोटा झाड़ू और एक जला हुआ लकड़ी को जन्म दूंगी। से जरूर इकर में सैतीन मनक कोनो चाल है, सो इसमें जरूर मेरी सौतनों का कोई चाल होगा। राजाओं मनक बात के पतिया ले लें और राजा भी उन लोगों का बात को पतिया यानी कि विश्वास कर लिए। मगर भगवान कोनो दिन मोर न्याय करबे और मोर अपजस के हर लेबे। लेकिन भगवान जो है किसी दिन मेरे मेरा न्याय करेंगे और मेरा अपजस यानी कि मेरा दुख पीड़ा है उसको हर लेबे यानी कि हर लेंगे, दूर कर देंगे। से दिन कुम्हार कुम्हारिन माटी कोड़े गेलै तो देखत है कि उमनक माटी गाढ़ी में दू झन माटी गाढ़ा में दू झन बालक छुआ फेंकल है और कांदत है। तो उस दिन कुम्हार और कुम्हारिन जो है माटी कोड़ने के खोदने जाते हैं तो देखते हैं कि उन लोग का मिट्टी का गड्ढा में दो जन यानी कि दो बालक बच्चा जो है फेंका हुआ है और रो रहा है। उमन के बड़ा दया लागलक, उन लोग को बड़ा दया लगता है। और कुम्हारिन कहलक कौन अभागिन जनी इसन सुंदर छुआ मन के हियाँ फेंक दे है। उन लोग को बड़ा दया आता है और कहती है कौन अभागन स्त्री है जो इतना सुंदर बच्चा को यहाँ फेंक दिया है, का जानी हमर छुआ पुता नखै से लाई भगवान इमन के हमरे के देत है। तो वो कहती है कि क्या पता क्या जाने हमारा कोई बच्चा छुआ पुता यानी कि बाल बच्चा नहीं है, इसलिए भगवान हम लोग को ये दिए हैं, इन लोगों को हमको दिए हैं। से हमरे इमन के ले जब और पोसब। सो हम लोग जो है इस इमन के यानी इन लोगों को ले जाएंगे और पोसेंगे, यानी पोसब यानी कि पालेंगे। कुम्हार कहलक हाँ हो ठीक है कहत हिस, चल इमन के ले जब, इमन नवा जन्मल है कैसे इमन के बेस सेवा होवे के चाहिए। कुम्हार कहता है कि हाँ हाँ ठीक ही कह रही हो, चलो इन लोगों को ले जाएंगे। इमन नवा जन्मल यानी कि नया जन्म जन्म हुआ है इन लोगों का, सो इन लोगों का अच्छा तरह से सेवा होना चाहिए। से उमन दियो छुअन के ले जलें और पोसे लागलें। फिर क्या करते हैं वो लोग दोनों बच्चा को ले जाते हैं और पोसने लगते हैं, पालने लगते हैं। धीरे धीरे छुआ मन बढ़लें और कुम्हार कुम्हारिन के बा माँ कहे लागलें। फिर क्या होता है, धीरे धीरे दोनों बच्चा जो है बढ़ना यानी कि बढ़ जाते हैं और कुम्हार कुम्हारिन के बा माँ कह कर कहने लगते हैं। तो क्या कहते हैं, कुम्हार कुम्हारिन यानी कि बा कहते हैं पिताजी को, हम लोग अभी भी कहते हैं बा बा, पिताजी को कहते हैं और माँ को माँ कहते हैं। कहें सो उसको सुन के जो है कुम्हार कुम्हारिन बहुत खुश हुए और छुआ मन के बेटा बेटी कहे घुराए। वो लोग बहुत खुश होते थे बा और माँ कहने का सुन के, और वो लोग बेटा और बेटी कह के कह लौटाते थे उन लोग को। वो लोग माँ बा कहते थे तो ये लोग बेटा बेटी कह के उसको जवाब देते थे। जब छुआ मन चले फिरे लागले तो कुम्हार छोड़ा लाई एक ठो काट कर घोड़ा बनाए दिलक और छोड़ी लाई सुपली मौनी कीन दिलक। तो जब बच्चा लोग चलने फिरने लगता है, उतना बड़ा हो जाता है, तो कुम्हार छोड़ा जो कुम्हार जो था वह क्या करता है, लड़का छोड़ा लाई यानी कि लड़का के लिए एक ठो काट कर घोड़ा बना दिलक, लड़का के लिए एक काठ का घोड़ा बना देता है। और छोड़ी लाई सुपली मौनी कीन दिलक, और छोड़ी लाई यानी कि लड़की के लिए क्या खरीद देता है, सुपली मौनी कीन दिलक। सुपली मौनी कहते हैं, सुपली कहते हैं सूप जो होता है, सूप आप लोग जानते होंगे, तो सूप का जो छोटा सूप होता है उसको सुपली कहते हैं। ये ज़्यादातर खेलने ही उलने में यूज होता है, ऐसे भी यूज होता है। मौनी कहते हैं, ये बांस का समझिए कि एक छोटा टोकरी है, बांस का छोटा टोकरी होता है उसको मौनी कहते हैं। यही बांस का टोकरी जब बड़ा हो जाएगा तो नाचू उसको कहते हैं। नाचू पढ़ाए थे कोई लोक कथा या कहानी में, नाचू से मुर्गी लोग झांकने लगता है, वही नाचू हो जाता है। तो ये छोटा सा बांस का समझिए टोकरी है मौनी। तो उस लड़की के लिए सुपली और मौनी खरीद देता है। कहीं पर लोक कथा में और लिखा हुआ भुवनेश्वर अनुज जी का बुक में, लोकगीत में, कीन देगे माए रिंगचिंगिया सुपली, यानी कि रिंगचिंगिया यानी कि कलरफुल रंगीन सुपली यानी कि वही। दियो छुआ कोयर खोयर में खेलाए ना, तो दोनों बच्चा वही खोयर, गांव का स्थान होता है खोयर, डीह खोयर, ये सब गांव का जगह होता है। छोड़ा अपन घोड़ा के कहेला काठ घोड़ा पानी पी पी, छोड़ी कहेला सुपली मौनी झीरी हिरी खेल खेल। तो काठ घोड़ा क्या कहता है, पानी पी पी, तो बच्चा खेलने लगता है और क्या कहता है, घोड़ा से कहता है कि काठ घोड़ा लकड़ी का घोड़ा पानी पियो पानी पियो। और लड़की क्या कहती है, सुपली मौनी झीरी हिरी खेल खेल। और लड़की कहती है कि सुपली मौनी झीरी हिरी, झीरी हिरी ये खेल है, बच्चों का खेल होता है, तो तुम झीरी हिरी खेलो, इस तरह से दोनों कहते हैं। नगर ठिन पुदुम सर नावा कर एक सुंदर और बड़का दरिया रहे। तो नगर ठिन यानी कि नगर के पास पुदुम सर, पुदुम सर नाव का एक सुंदर और बड़का दरिया था। तो नगर ठिन, नगर के पास पुदुम सर नाव का क्या था, एक सुंदर और बड़ा सा दरिया था। दरिया था या तालाब कह सकते हैं। पुदुम कहते हैं, पुदुम यानी कि ये पदम शब्द से बना है, पदम कहते हैं कमल को, सर यानी कि तालाब, तो कमल तालाब के नाम से कह सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन में पुदुम सर ही कहेगा, लेकिन इसका अर्थ जान लीजिए। पदुम लिखा है पदम को जो कि कमल होता है, और सर कहते हैं तालाब को, तो कमल तालाब के नाम से जो एक सुंदर सा बड़का दरिया था कह सकते हैं, बड़ा सा तालाब जैसा था या दरिया ही था। एक एक धाव रानी मन वहाँ नहाए जात रहे। तो एक एक धाव यानी कि एक एक समय रानी लोग वहाँ नहाने जाती थी। एक दिन उमन नहाए के महल घूरत रहे तो देखले दियो छुआ खोर में खेल रहल आहे। तो एक दिन वो लोग नहा के महल में लौटते हैं तो क्या देखते हैं, दोनों बच्चा जो है वही खोर में खेल रहा था। छोड़ा कहे काठ घोड़ा पानी पीपी और बहिन हार कहे सुपली मौनी झीरी हिरी खेल खेल। तो लड़का क्या कहता था, काठ का घोड़ा पानी पी पानी पी, और बहन क्या कहती थी, सुपली मौनी झीरी हिरी खेल झीरी हिरी खेल। तो रानी मन सुन ले और हंस के कहला काठ घोड़ा नी पानी पी सुपली मौनी की झीरी हिरी खेली। तो वो लोग जो रानियाँ थी दोनों, वो लोग सुनते हैं और हंस के कहते हैं कि काठ का घोड़ा पानी नहीं पिएगा, सुपली मौनी कभी झीरी हिरी नहीं खेलेगी।
ऐसा कह के दोनों रानियां कहती है। छुआ मन हंसले और कह घुराले, कोई माए के ठुटकी बढ़नी और खोरल लुआठी के जन्म देई। तो बच्चा लोग हंसते हैं और कहते हैं कि कोई माँ जो है ठुटकी बढ़नी और खोरल लुआठी को जन्म देगा देगी, ऐसा वो लोग बच्चा लोग कह के बोलता है। रानी मन सुन के ठक रह गए, तो रानी लोग सुन के सन्न रह जाती है। तलक बतियाते आला कि ई मन तो छोटकिए कर छुआ मन होबे और कुम्हार के पोस बढ़ाते है। फिर ये लोग जो है बात करते हुए आती है कि ये लोग जो बच्चे हैं ये लोग छोटकी का ही बच्चा लोग होगा और कुम्हार लोग इसको पाल को बढ़ा रहा है। से भेद खुल गेले हम हमरे हमर कल्याण नहीं। सो भेद अगर खुल जाएगा तो हम लोग का कल्याण नहीं है। सी से इमन के मोरायक होई, सो इन लोगों को मराना होगा। हमरे बीमारी काछब और अपन पुजारी के मिला के कोनो उपाय करब। सो हम लोग बीमारी काछब यानी हम लोग कोई बीमारी का बहाना बनाएंगे और क्या करेंगे और अपना पुजारी को मिला के कुछ उपाय करेंगे। इन लोगों का मिला के अपना पुजारी को मिला के उससे कोई मतलब कुछ बहाना करके इन लोग को मारने का उपाय करेंगे, सो कह रही है। तो यहाँ पर लोक कथा लंबा है, इसको अभी एक ही पार्ट में करते हैं। तो मेरा सारा क्लास जो है, मेरा ऐप है STUDY PRE QUESTIONS, वहाँ पर चल रहा है सारा क्लास। तो आप लोग जो लोग अभी तक क्लास से नहीं जुड़े हैं वो लोग क्लास से जुड़ जाइए। उसके लिए STUDY PRE QUESTIONS app को डाउनलोड कीजिए, वहाँ दिखाएगा Nagpuri course for JSSC CGL and other graduate level. इसके लिए एक कोर्स बना हुआ है, वहाँ सारा वीडियो मिलेगा आपको, सारा पीडीएफ मिलेगा और चैप्टर वाइज एमसीक्यू भी मिलेगा, साथ ही साथ चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज भी मिलेगा, जिसमें कि आप जाके किसी भी टॉपिक का टेस्ट लगा सकते हैं। अगर आप ये लोक कथा पढ़े तो इसका टेस्ट लगा सकते हैं और जितनी बार चाहे उतना बार लगा सकते हैं, चाहे तो आप संज्ञा पढ़े तो उसका भी टेस्ट लगा सकते हैं। तो बाकी लोक कथा को अगला वीडियो में करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग क्लास से नहीं जुड़े हैं वो लोग जल्दी से क्लास से जुड़ जाइए। Thanks for watching.